अठारहवीं शताब्दी में नए राजनीतिक गठन, परिचय। विविध स्वतंत्र राज्यों के उदय के कारण अठारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में मुगल साम्राज्य की सीमाओं में बड़े बदलाव देखने को मिले। 1765 तक उदयीमान ब्रितानी ताकत ने पूर्वी भारत में बड़े भाग पर कब्जा कर लिया था। 18वीं शताब्दी में राजनीतिक दशा में आकस्मिक तथा नाटकीय बदलाव आए। बहुत से नए राजनीतिक समूहों ने 1707 में औरंगज़ेब की मृत्यु से लेकर 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई तक अपने पाँव जमा लिए थे। परवर्ती मुगलों के लिए संकट की स्थिति। सफलता के चरम पर पहुँचने के बाद सत्रहवीं शताब्दी का अंत आते आते मुगल साम्राज्य अवसान की ओर बढ़ चला था। दक्षिण में औरंगज़ेब द्वारा लगातार लड़ी गई लड़ाइयों ने उसके साम्राज्य के सैन्य तथा आर्थिक संसाधनों का क्षय कर दिया था। परवर्ती मुगल बादशाह धीरे धीरे अपने ताकतवर मनसबदारों, सूबेदारों तथा सैन्य प्रशासन पर पकड़ खोते चले गए। औरंगज़ेब के पश्चात मुगल बादशाहों के वंशज अपनी राजनीतिक तथा आर्थिक सत्ता या पकड़ को संगठित कर पाने के लिए पर्याप्त शक्ति नहीं जुटा पाए। इस प्रकार ब्रितानी मुगल साम्राज्य के बड़े हिस्से में राजनीतिक, आर्थिक तथा सैन्य स्तर पर मज़बूत हो गए।